Hello friends, welcome back to our channel. आज हम आपको बताएँगे कि whipped cream को कैसे व्हिप करना है हमें। इलेक्ट्रिक बीटर की हेल्प से हम इसे व्हिप करेंगे। सबसे पहले हमें एकदम चिल्ड whipped cream लेनी है। ये मैंने क्रीम वेल कंपनी की यूज़ की हुई है। अगर आपके पास अमूल या ट्रोपोलाइट की हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। whipped cream हमें बिल्कुल चिल्ड चाहिए, यानी कि सिर्फ बर्फ़ ना बनी हो, लेकिन बर्फ़ जितनी ठंडी चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखें। इसके बाद हमें इलेक्ट्रिक बीटर से हल्के हल्के से इसे व्हिप करते रहना है, बीच बीच में इसे रोकते रहना है, क्योंकि अगर लगातार हम इलेक्ट्रिक बीटर को यूज़ करेंगे तो वो बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म भी हो सकता है, क्योंकि whipping cream एकदम आइस फॉर्म में रहती है, बहुत ही ज़्यादा हार्ड, इसलिए हमें इसे बीच बीच में रोक कर बीट करते रहना है बिल्कुल इस तरीके से। और पाँच से छः मिनट के बाद whipped cream ट्रिपल हो जाती है, यानी तीन गुनी। गर्मियों के मौसम में whipping cream जल्दी से गर्म हो जाती है बीट करते करते, इसलिए बीच बीच में हमें इसे दस मिनट के लिए फ्रीज़र में रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर whipped cream एकदम चिल्ड होगी तो फटाफट बीट हो जाएगी, इसमें आपको दिक्कत नहीं होगी बिल्कुल भी। इसे बीट करने में मुझे मुश्किल से सात मिनट लगे थे। ये देखिए काफ़ी अच्छी पीक बन चुकी है, इसका मतलब है हमारी whipped cream तैयार हो चुकी है। एक मैं आपको डेमो और दिखाती हूँ। देखिए हमारे स्पैचुला से भी ये नहीं गिरेगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें।